हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं सत्यम आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। आज हम एक टॉपिक पे बात करेंगे, पेट के कीड़े, हम उनको कैसे दूर करें। उदरकृमि यानी Helminthiasis एक बीमारी होती है, यानी पेट के कीड़े, तो उस पे हम आज चर्चा करेंगे। उसको हम किस तरह से घरेलू उपचार के द्वारा ठीक कर सकते हैं, हमारे घर में ही क्या ऐसा उपचार है जिसे हम प्रयोग करें। तो जैसा कि आप जानते हैं कि पेट के अंदर जब कीड़े हो जाते हैं तो ये बहुत ही गंभीर समस्या होती है और ख़ासकर इसमें बच्चों के पेट में इसमें कीड़े ज़्यादा हो जाते हैं, बच्चों के साथ ज़्यादा समस्या रहती है। तो उसको कैसे ठीक करें, तो क्या उसका उपचार होगा, तो आइए चलते हैं। तो प्यारे दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, जब हमारे बॉडी के अंदर वायु की समस्या या अपचन की समस्या या मंदाग्नि हो जाती है या पेट के अंदर मतलब हम कुछ भी उल्टा सीधा खा लेते हैं या बिना समय या अनियमित जब भी खाते हैं तो उसके बाद ही ये समस्या पैदा हो जाती है। कृमि, जो पेट के अंदर कृमि हो जाते हैं, उदर कृमि, और उसको अंग्रेज़ी में Helminthiasis कहते हैं। तो ये समस्या तभी पैदा होती है जब हम बेसमय का खाना खाते हैं, अनियमित खाते हैं या उल्टा सीधा खाते हैं और जो हमारे लिए हितकर नहीं होता। जब हम ऐसा भोजन करते हैं तो पेट के अंदर कीड़े हो जाते हैं, तो वो हमारे जो है बहुत समस्याएं पैदा करते हैं। तो उसके ठीक करने के लिए आप एक उपचार कर सकते हैं। आप आड़ू के पत्तों का रस प्रयोग कर सकते हैं सुबह शाम। अगर आप आड़ू के पत्तों का रस सुबह शाम प्रयोग करेंगे तो निश्चित ही एक हफ्ते के अंदर आपके कीड़ों की समस्या दूर हो जाएगी। तो आड़ू के पत्ते बहुत हेल्पफुल रहते हैं और कीड़ों को मारने में बहुत हेल्प करते हैं। इसके अलावा एक प्रयोग और आप कर सकते हैं। आपने मरुआ का पेड़ सुना होगा, मरुए के पत्तों का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप आड़ू के पत्तों का रस और मरुए के पत्तों का रस एक साथ भी मिलाएंगे तो भी आपका बहुत हेल्प करेगा। इन दोनों को आप एक साथ भी रस निकाल कर इसका सुबह शाम, सुबह खाली पेट और शाम को आप किसी भी समय ले सकते हैं, तो निश्चित ही आपके लिए बहुत बहुत लाभकारी साबित होगा। इसके अलावा एक प्रयोग और आप कर सकते हैं। अगर आपको पत्तों का रस लेना उचित नहीं लगता है तो आप ये भी प्रयोग कर सकते हैं। मरुए की आप चटनी भी प्रयोग कर सकते हैं। मरुए की चटनी भी बनाई जाती है, मैंने खुद इसका प्रयोग किया है। और मरुआ एक छोटा सा पेड़ होता है, जैसे तुलसी पत्ते होते हैं ऐसे ही मरुए का पेड़ भी होता है, आप उसको ले सकते हैं। और किस तरह से बनानी है चटनी, मरुआ ले लीजिए, कम से कम आठ दस पत्ते ले लीजिए और उसमें अदरक मिला सकते हैं आप, उसमें धनिया मिला सकते हैं आप, उसमें सेंधा नमक मिला सकते हैं आप और हरी हरी मिर्च मिला सकते हैं उसमें आप हरा धनिया मिला सकते हैं और सेंधा नमक और हरी जो मिर्च की होती है वो उसमें आप चटनी बना सकते हैं इन सब चीज़ों की। और मैं वादा करता हूँ कि आपको ये चटनी बेहद पसंद आएगी। इवन मुझे बहुत पसंद आती है ये चटनी और इसको भी आप प्रयोग कर सकते हैं। तो ये आपकी समस्त वायु समस्याएं, अपचन, इंडाइजेशन या जठराग्नि हमारी डाउन हो जाती है या पेट के अंदर हम कुछ भी दिक्कत होने लगती हैं या कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, उन सब चीज़ों को ये बहुत ही ज़बरदस्त आपका ठीक करेगा और हमारे जो पेट के कीड़े होंगे उनको शमन कर देगा एक ही सप्ताह के अंदर। तो इनको बच्चों के लिए आप इसमें प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा समय पर भोजन करें, अच्छे से भोजन करें, जो आपके लिए हितकर नहीं है उसको आप ना प्रयोग करें और निश्चित ही आपकी यह समस्या दूर होगी। इसके अलावा अगर किसी को गंभीर समस्या है तो आप हमें कमेंट करें, हम उनको और Ayurvedic treatment बताएंगे, उसका भी हमारे पास इलाज है। तो आप इस छोटे से प्रयोग को आप जो है प्रयोग कर सकते हैं। मैंने बताया आड़ू के पत्तों का रस आप जो है मरुए के पत्तों के साथ मिलाकर भी प्रयोग कर सकते हैं या अकेले भी आप प्रयोग कर सकते हैं। सुबह शाम खाली पेट लें तो पेट के कीड़े जल्दी मर जाते हैं। इसके अलावा चटनी का आप प्रयोग करें जिसमें मरुए के पत्ते ले लें आठ दस और अदरक मिलाएं, उसमें हरा धनिया मिला सकते हैं, सेंधा नमक मिला सकते हैं और हरी चटनी, हरी हरी मिर्च मिला सकते हैं और उससे आप ये चटनी तैयार कर लें। भोजन के साथ आप इसका प्रयोग करें तो ये निश्चित ही आपके कीड़ों को मारने में मदद करेगा। और जब कीड़े हो जाते हैं तो उसमें मीठे का प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए। मीठे जो जब आप बच्चों को मीठा देते हैं या हम भी खुद प्रयोग करते हैं तो पेट के अंदर जो है वो कीड़े मरने के बजाय वो और पैदा हो जाते हैं और ज़्यादा हमें गंभीर समस्या हो जाती है। तो ये बहुत ही गंभीर समस्या हमारे लिए घातक होती है। तो आप इसका प्रयोग करें तो निश्चित ही आपको पेट के कीड़ों की जो समस्या है उससे मुक्ति मिल जाएगी और आपका पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छे से काम करेगा और आपको अच्छे से भूख लगेगी और समय पर आप भोजन करें तो ये आपके लिए बहुत उचित रहेगा। तो प्यारे दोस्तों, आपको ये उदरकृमि की समस्या से ज़रूर मुक्ति मिल जाएगी, आप इसका प्रयोग करें। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये एपिसोड बेहद पसंद आया होगा। अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप हमें कमेंट करें, हम निश्चित ही आपकी समस्या का समाधान करेंगे और ऐसे ही आपके लिए वीडियो लेकर आते रहेंगे। आप हमें प्रोत्साहन भी कर सकते हैं, आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और हमें कमेंट कर सकते हैं, तो हम निश्चित ही इससे हम प्रोत्साहित होते हैं और आपके लिए अच्छी अच्छी चीज़ें लेकर आते रहेंगे। मिलते हैं किसी अच्छे से एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।